नमस्कार, LIVE24 पर आपके साथ मैं हूँ शिवानी ठाकुर। कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री एच डी कुमारस्वामी के ये कहने के चार दिन बाद कि उनकी पार्टी और बीजेपी ने राज्य हित में मिलकर काम करने का फैसला किया है, उनके पिता और जेडीएस के संरक्षक एच डी देवेगौड़ा ने भगवा पार्टी को झटका दे दिया है। देवेगौड़ा ने कहा है कि बीजेपी के साथ फिलहाल गठबंधन की कोई संभावना नहीं है। कर्नाटक विधानसभा चुनाव में बुरी तरह हार के बाद जेडीएस अस्तित्व का संकट झेल रही है। ऐसे में कहा जा रहा था कि वो बीजेपी के नेतृत्व वाले एनडीए में शामिल हो सकती है, लेकिन अब इन अटकलों पर खुद पार्टी के सुप्रीमो एच डी देवेगौड़ा ने ही विराम लगा दिया है। देवेगौड़ा ने साफ कर दिया है कि जेडीएस अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव में अकेले ही लड़ेगी, किसी भी गठबंधन में शामिल नहीं होगी। देवेगौड़ा ने स्पष्ट कहा है कि जेडीएस अकेले ही चुनाव लड़ेगी, फिर चाहे पांच सीट जीते या फिर छह, तीन, दो या फिर एक। देवेगौड़ा ने कहा कि हम उन्हीं सीटों पर अपने उम्मीदवार खड़े करेंगे जहां हम मजबूत हैं। अब हैरान करने वाली बात यह है कि पिछले ही हफ्ते एच डी देवेगौड़ा के बेटे कुमार स्वामी ने कहा था कि उनकी पार्टी बीजेपी के साथ मिलकर कांग्रेस सरकार के खिलाफ कई मुद्दों पर काम करे। जेडीएस के बीजेपी के साथ शामिल होने के आसार दिखने के पीछे कुछ और कारण भी हैं। कई मामलों पर पार्टी ने बीजेपी का समर्थन किया है। पिछले दिनों बीजेपी के 10 विधायकों को विधानसभा से सस्पेंड किया गया था। उस वक्त जेडीएस विधायकों ने भी बीजेपी का समर्थन करते हुए विधानसभा से बॉयकॉट किया था। आपको बता दें कि इसके बाद से ही ये लगने लगा था कि कुमार स्वामी बीजेपी के करीब जा रहे हैं और अब एनडीए का हिस्सा बन सकते हैं। हालांकि इससे पहले 18 जुलाई को दिल्ली में हुई एनडीए की बैठक में जेडीएस शामिल नहीं थी। उस वक्त कुमार स्वामी ने यह भी कहा था कि उन्हें बैठक को लेकर कोई न्योता नहीं दिया गया। जेडीएस की राजनीतिक दिशा क्या हो, इसको लेकर पिछले कुछ सालों से बड़ा अंतर्विरोध रहा है। इसके पीछे जानकार पार्टी के संक्रमण काल को बता रहे हैं, जब चौरानवे साल के एच डी देवेगौड़ा का पार्टी से नियंत्रण कम होता जा रहा है और इसकी पूरी कमान उनके बेटे कुमार स्वामी के पास जा रही है। पिछले कुछ वर्षों में पार्टी के अधिकतर फैसले कुमार स्वामी ने ही लिए हैं। उनकी कांग्रेस या दूसरे विपक्षी दलों से कभी रिश्ते बेहतर नहीं रहे। उनके पिता एच डी देवेगौड़ा की निकटता विपक्षी दलों से रही है। उनके पिता एच डी देवेगौड़ा की निकटता विपक्षी दलों से हमेशा रही है। वो कई मौकों पर विपक्षी एकता की मीटिंग में शामिल भी हुए हैं। कर्नाटक में जब से कुमार स्वामी की सरकार गिरी तब से पार्टी इस गठबंधन से दूरी बना रही है। साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कई मौकों पर देवेगौड़ा के प्रति आत्मीयता भी दिखाई है। ऐसे में कोई भी सियासी स्टैंड लेना जेडीएस के लिए अभी इतना आसान नहीं है और अब पिता और पुत्र के विरोधाभास भरे बयान से भी इस बात की पुष्टि हो रही है। फिलहाल ये स्पष्ट है कि जेडीएस बीजेपी के साथ शामिल होने नहीं जा रही है और आगामी लोकसभा चुनाव अकेले ही लड़ेगी।